नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर supriya Dutta और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है मेरा इस YouTube channel Homeo Care Tips पे। दोस्तों, आज इस वीडियो में आप लोगों से migraine का ऊपर मैं एक केस शेयर करने वाला हूं जो कि सिर्फ दो महीना Homeopathic treatment की मदद से काफ़ी हद तक ठीक हो चुका है। हम लोग कह सकते हैं कि पचानवे परसेंट तक जो है ये migraine ठीक हो चुका है। और अब मैं सीधा केस पे आता हूँ। मेरे ख्याल से जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो सभी लोग जानते ही होंगे कि migraine का अर्थ क्या होता है। तो मैं बेसिक चीजों के ऊपर बात करके अपना और आपका टाइम बर्बाद नहीं करना चाहता हूँ, तो मैं सीधा केस पर आता हूँ। तो दोस्तों, आज से ठीक दो महीना पहले एक इक्यावन ईयर ओल्ड लेडी पेशेंट हमारे पास आई थी अपना migraine का ट्रीटमेंट करवाने के लिए, जो कि पिछले तीन साल से इस migraine का प्रॉब्लम से जूझ रही है। बहुत ज्यादा headache की शिकायत इनको होती है, एकदम अनबियरेबल पेन जिसे हम लोग कहते हैं। और ये लेडी बाय प्रोफेशन एक बहुत ही पॉपुलर एडवोकेट है, एक बहुत ही रिस्पॉन्सिबल और पब्लिक डीलिंग के साथ ये जुड़ी हुई है। लेकिन जब migraine का प्रॉब्लम इस पेशेंट का अंदर बढ़ता है तो ये पेशेंट पूरी तरह बेहाल हो जाती है और एकदम बेड रेस्ट इनको लेना पड़ता है, क्योंकि धूप में ये बाहर निकल नहीं पाती है। जैसे ही धूप में बाहर निकलती है तो इनका आंख का सामने एक धुंधलापन सा आ जाता है। और headache की तो बात ही मत करो, बहुत ही ज्यादा headache होता है, उसी के साथ नौसिया, वॉमिटिंग, रेस्टलेसनेस और साथ में एक्सेसिव टायर्डनेस। और अब ये पेशेंट अपना इस प्रॉब्लम के रिगार्डिंग इन्होंने एलोपैथिक, आयुर्वेदिक जो है काफी ट्राई कर रखा है, होम्योपैथी भी इन्होंने ट्राई किया है। किसी एक डॉक्टर से वो ऑनलाइन कंसल्टेशन ली थी, लेकिन उनका ट्रीटमेंट से भी जो है कोई खास फर्क इनको नहीं पड़ा था। फिर एट लास्ट ये लेडी एकदम पूरी तरह फेडअप हो चुकी थी। इनको ऐसा लगता है कि ये migraine का प्रॉब्लम ठीक ही नहीं हो सकता है। अब ये पेशेंट मेरा चैनल के साथ कई समय से जुड़ी हुई है। इनको लगा कि क्यों ना इस डॉक्टर को एक बार मौका देकर देखना चाहिए। फिर एट लास्ट ये पेशेंट हमारे साथ ऑनलाइन कंसल्टेशन के माध्यम से जुड़ी। इन्होंने अपना सीटी स्कैन वगैरह सब कुछ रिपोर्ट जो है मुझे सेंड किया। फिर मैंने उनका रिपोर्ट को स्टडी किया। उनका रिपोर्ट में ऐसा कुछ खास था नहीं, थोड़ा बहुत इनको साइनोसाइटिस का प्रॉब्लम था, लेकिन रिपोर्ट में घबराने लायक ऐसा कुछ था नहीं। फिर मैंने इनका पिछले होम्योपैथ्स के प्रिस्क्रिप्शन देखा जहां से ये ट्रीटमेंट ले रही थी। वहां सिम्टोमेटिक ड्रग के तौर पर ऑलमोस्ट सभी दवाइयां ट्राई किया जा चुका था। बेलाडोना, ग्लोनाइन, नाट्रोमोर, जेल्सीमियम, सैंगोनेरिया और भी बहुत सारी दवाई थी वहां पर, लेकिन किसी भी एक होम्योपैथ ने भी इस लेडी का प्रॉब्लम का रूट कॉज को समझ ही नहीं पाया। अगर केस टेकिंग में थोड़ा भी अगर फोकस किया होता किसी एक भी होम्योपैथ ने, तो इनका प्रॉब्लम जो है बहुत ही कम समय में ठीक हो जाना चाहिए था। ये लेडी बार बार एक बात कह रही है कि जब से मुझे मेनोपॉज हुआ, यानी जब से मेरा पीरियड बंद हुआ, जब से माहवारी आना बंद हुआ, तब से मुझे migraine का प्रॉब्लम शुरू हुआ है। इन्होंने मुझे भी व्हाट्सएप पे सेम बात लिखा है, आप पढ़ सकते हो कि इन्होंने क्या लिखा है कि जब से मुझे मेनोपॉज हुआ, जब से मेरा माहवारी आना बंद हुआ, तब से मुझे ये प्रॉब्लम जो है शुरू हुआ है। उसी बात पर जोर डालते हुए साथ में इनका जो हमने केस टेकिंग किया उस पर गौर फरमाते हुए हमने जो है इनके लिए लैकेसिस जो Homeopathic मेडिसिन है उसका चयन किया और लैकेसिस को हम लोगों ने एक प्रॉपर डोज के साथ, एक प्रॉपर रिपीटेशन के साथ इनका ऊपर ट्राई किया। और आज तकरीबन दो महीना हो चुका है इनका हमारे पास ट्रीटमेंट को लेते हुए। और इन्होंने अपना प्रॉब्लम के रिगार्डिंग मुझसे क्या लिखा है आप पढ़ सकते हो। तो जिस प्रॉब्लम को लेकर ये लेडी इतना जूझ रही थी, इतने सालों से परेशान थी, फिर एट लास्ट उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन हमारे होम्योपैथी के पास ही निकला। तो दोस्तों, आपने देखा कि कैसे एक सटीक Homeopathic treatment की मदद से तीन साल का migraine को हम लोगों ने बड़ी आसानी से जो है काफी हद तक सेटल कर दिया है। तो आपको कोई भी क्रॉनिक से क्रॉनिक डिजीज ही क्यों ना हो, आपको घबराने का बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। होम्योपैथी का रहते रहते हैं आप किसी एक क्लासिकल होम्योपैथ के पास जाइए और उनसे जो है केस टेकिंग करवाइए, फिर उनसे जो है ट्रीटमेंट आप लीजिए। आप देखिएगा कि आपका प्रॉब्लम जो है कितना जल्दी सॉर्ट आउट होता है। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आएगी और मेरा जो वीडियो है आप लोगों के लिए लाभकारी साबित होगी। और इसी तरह मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरा YouTube channel Homeo Care Tips को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। So thank you very much and have a good day.